कोटा से आए दिन स्टूडेंट्स के सूसाइट के मामले सामने आते रहते हैं आए दिन आपने भी टीवी न्यूस पेपर में ऐसी खबरे देखी होगी कि किसी बच्चे ने प्रेशर में आकर सूसाइट कर लिया इसको लेकर अब Supreme Court ने parents को blame किया है Supreme Court का कहना है कि सिफ अके लिए coaching institute's को blame करना गलत होगा क्योंकि parents की high expectations भी वज़े बनती है बच्चों पर pressure दालेदी इसी मुद्गे पर हम बात कर रहे हैं युबाओं से वो क्या सोचते हैं कि क्या वाकई में पेरेंट्स की एक्सपेक्टेशन बच्चों को कही ना कहीं किसी हद तक प्रेशर में डालती है। ये बताइए आपके बच्चे होंगी, स्कूल भी जाते होंगे। क्या पेरेंट्स में काई बार बच्चों से बहुत जादा उमीदे कर लेते हैं। नहीं मेरा बेटा भी 12 में ही है वो PCM कर रहा है और वो एक काफी रेप्यूटेट साओ डेली के कोचिंग इस्चूट में भी जा रहा है लेकिन हम बेसिकली चाहरे हैं हमारा बच्चे एक हैपी लाइफ जी एकस्पेक्टिशन सो ओविसली होती हैं लेकिन हम उसके पर इसके प पेरेंट्स अपनी उमीदे भी अपने बच्चों से रख लेते हैं और कहीं ना कहीं यह उनकी पढ़ाई पर तो असर करता ही और कोटा जैसे शहर की हम बात करें जहां कोचिंग इतने जादा है तो एक दूसरे को देख कर भी शायद एक प्रेशर बनता है और बच्चा प्र और स्कूल में भी वो जा रहा है पर हमारा इस पैरेंट्स हमारी एक्सपेक्टेशन बहुत ही मैं बहुत अच्छे लेवल पे इंजिनियर बना चाहता था बट में बिसनस में आ गया बच्चों से हमारा एक्सपेक्टेशन नहीं है उनका जो कैलिबर है जो उनका जिस तरह स बढ़ना चाहते हैं वो ही आगे बढ़ेंगे और अपने इंट्रस से बढ़ेंगे मेरे सन का इंट्रस कंप्यूटर साइंस में है और इस परफॉर्मिंग वेरी विल इस डूइंग कोडिंग बहुत अच्छा कर रहा है पर सम्हाओ जो हमारा एड्यूकेशन सिस्टम है और कि मुझे कुछ उमीद है कि एड्यूपी में जो कुछ चेंज आएंगे न्यू एड्यूकेशन पालिसी में जो गौर्मेंट इड्यूस कर रही है तो उससे बच्चों के पर थोड़ा बर्डन कम होगा बर्डन कम होगा तो पेरेंट्स की भी उसी तरह से चेंज इस वहां प तो अपने आपको साबित करने की एक जद्व ज़हाद भी होती है अब इस भी सुप्रिम कोट का ये कहना कि सर्फ अकेले कोचिंग को नहीं ब्लेम किया जा सकता है कैसे देखता है I think बहुत सारे factors होते हैं, it's not the one factor जो suicide इतना बड़ा decision है तो उस पे एक factor तो हो नहीं सकता कि जो decide करेगा I think parents, it depends, there are different type of parents, different type of ideologies तो there are some parents who pressurize करते हैं उनकी उस reason की वज़े से face नहीं कर पाता कोई बच्चा अपने parent को उसको लगता है कि मेरे मतलब कैसे face करूं उनकी expectations है मुझसे तो शायद यह भी एक reason हो सकता है आप क्या सूस? मैं भी यह सेमी सूसता हूँ कि ऐसे ऐसा जर्नलाइज नहीं कर सकते कि सारे parents ऐसे करते हैं काफी actually अगर मैं अपने personal example हूँ मेरे parents नहीं कर रहा है इसे पर हां मैं अगर सुनता हूँ जैसे 2-3 की बात है जैसे मेरे कुछ थे classmates तो फिर उनके मैं सब बोल सकते है concern उनका नहीं था की quota में ऐसे जाना गई या फिर coaching industry में पर उनके अगर उनके father या फिर engineer थे या doctor ऐसे तो उनको indirectly pressure कर दिया गया तो ऐसे बोलना गलत नहीं है यह को सुप्रीम पोर्ड ने सही बोला है कि ऐसमें सिर्फ coaching की coaching की गलत नहीं है सिर्फ coaching अकेले जिम्मदार नहीं है coaching को सिर्फ blame कर देना गलत होगा कि बच्चों पर pressure होता है अब खुद student है यह बदा कि कभी ऐसा pressure महसूस हुआ कि नहीं बहुत अच्छा perform करना है और उस pressure में कभी ऐसा हुआ है कि stress आ गया या कभी ऐसे खयाल आते है कई बार कि नहीं मुझे यह course नहीं पढ़ना लेकिन पढ़ना पढ़ रहा है क्योंकि parents actually madam okay हम सोचते हमारे लिए हमारे dad mother हमारे hero होता है हमारे और उनके expectation यह हो सकते है कि मैं अपना personal experience बताओ तो मैं father is an IITian तो कोई भी parents होगा वो obviously expect करेगा कि जहां मैं हूँ parents का सोचना सही है कि बच्चा मेरे से अच्छे लेवल है पोजिशन पर है पर इसका मतलब यह नहीं होता कि आप बच्चे पर ठोपी दो के लिए yes you should do this कि आपको यही करना है तो यह इस चीज़ पर yes parents का factor बहुत जादा play करता है और बच्चे को क्या होता है कि वो अपने parents के अलावत जो एक zone होती है वो सबसे closest zone में अपने parents को मानता है जब वो सबसे closest zone वाले parents ही आपको मतलब अर्ज करते कि आप यह चीज करो तो हमारे पास वो feeling share करने को कुछ होता नहीं और कि हम किसको और जाके बोल सकते हैं वो जो parents जिसको हम सबसे close समझते हैं वो ही जब हमको ऐसे अर्ज कर रहे हैं उस चीज को पुल करने को और हम कोशिश करते भी हैं पर फिर जब नाकाम होते ही होते तो obviously result negative होता है जब अपना काम होते हैं तो उसका परिनाम होता है वो नेगित्रिव होता है और यही वज़े है कि हर साल कोटा ही नहीं देश के अलग-अलग राजियों से ऐसी खबरे आती है कि students पढ़ाई के pressure में आत्मत्या कर लेते हैं और अब इसको लेकर सुप्रिम कोट ने बड़ी ब कर दो